तो ये देखिए आज हमने बदाएंगे चीजी एक ब्रेट टोस्ट रेसिपी तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाएं इससे बनाने में किन-किन चीजों की ज़रूरत है तो उसे बनाने के लिए हमने लिए है ब्रेट की स्लाइसेज और हमने लिए है चार अंडे और हमने लिए ग्रेट करो हुआ मॉजरेला चीज और हमने लिए बटर हमने लिए कटी हुई बंद गोभी और हमने लिए गाजर जिसे हमने इस तरह से लंबा लंबा काट लिया है और हमने लिए कटी हुई प्याज बनाना शुरू करते हैं तो सब पहले हमने एक बाउल लिए अब हम इसमें अंडे को तोड़ लेंगे अब हम इस मैट करेंगे स्वादनुसार नमक और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब करें तो यह थेक हमने से मिक्स कर लिया है अब हम इसमें करें कटि हुई प्यास और में इस माइट करेंगे कट हुए गाजर है और हम इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे यह दखी हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है अब हमने दिया एक पैन और हम ग्यास की फ्लेम को अन कर लेंगे और अब हम इस मेट करेंगे बटर और हम बटर को मिल्ट कर लेंगे बटर मिल्ट हो चुक है अब हम इसके ऊपर ब्रेट की स्लाइस रख देंगे और हमें इसे दोनों साइज से अच्छे से टोस्ट कर लेना है देखिए ब्रेट दोनों साइज से टोस्ट हो चुका है अब हम इसे फ्लेट में निकाल लेंगे और हम इसी तरह से सभी ब्रेट को टोस्ट कर लेंगे आप तो यह देखिए हमने ने सभी ब्रेट को टोस्ट कशर लिया है अब हमने पैनमें तेल करम कर लिया है अब हम इसमें अंधे वलो बैटल डाल देंगे आप हम यह ए कर लेदे यह देखि इस तरह से अब हम इसे परट लेंगे और हम इसे दूसरे साइट से हलका पकने जाएंगे यह दूसरे साइट से भी पक चुका है अब हम ग्यास की फ्लेम को ओफ करेंगे और इसे निकाल लेंगे अब हम उसी तरह से हाफ बैटर का भी तयार कर लेंगे यह बार लेंगे अब हमने वापस से भाई पैन लिया है अब हम टोस्ट कर हुआ ब्रेट फ्लाइस इस पर रख देंगे अब हमने ग्रैस की फ्लेम ओन नहीं करी है और अब हमने जो अंडा बनाया था उसे इस पर रख देंगे मॉजरेला चीज मॉजरेला चीज आएदक हम इसके उपर WHY मॉजरेला चीज कर दिया हे हरी मिर्च बारिक करती हुई बरा बड़िटेश बंडैक ब्रॉल दकी एं तोमेटो सॉस पर एक और ब्रेट की स्लाइस एड़ कर देंगे और इसे हलका सा प्रेस कर देंगे हम इसे ढग देंगे और हम इसे लो फ्लेम पर दो से तीन मिनट के लिए बखने देंगे तो यह देखिए इसे पकते हुए दो से तीन मिनट हो चुका है अब हम गैस की फ्लेम को आफ करेंगे और इसे सर्फ करेंगे देखिए चीजी एक ब्रेट टोस्ट रेसीपी बनकर विलकुर रेड़ी है बहुत ही टेस्टी बनी है और बच्चों को तो बहुत ही पसंद आती है आप इसे एक बर दरू टाई करें और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर दरूर करें और हमें कमेंट्स करके दरूर बताएं थैंक यू